दोस्तों आईपीएल 23 में एक और धमाकेदार मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर और Rajasthan royals के बीच जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम में खेला गया। इस मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के कप्तान फाफ डुप्लेसिस ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और पहले बल्लेबाजी करते हुए रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम ने मात्र पाँच विकेट के नुकसान पर एक सौ इकहत्तर रनों का लक्ष्य खड़ा किया। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की तरफ से इस मैच में कप्तान फाफ डुप्लेसिस ने चौवालीस गेंदों में तीन चौके और दो छक्के के साथ पचपन रन की शानदार पारी खेली। वहीं ग्लेन मैक्सवेल ने तेईस तीस गेंदों में पाँच चौके और पाँच तीन छक्के के साथ चौवन रन की शानदार पारी खेली। वहीं Rajasthan royals टीम की तरफ से इस मैच में एडम जाम्पा ने चार ओवर में पच्चीस रन देकर दो विकेट हासिल किए, जबकि के एम आसिफ ने चार ओवर में बयालीस रन देकर दो विकेट हासिल किए। लक्ष्य का पीछा करने उतरी Rajasthan royals की टीम की शुरुआत बेहद ही खराब रही और Rajasthan royals की टीम इस मैच में दस दशमलव तीन ओवर में उनसठ रन बनाकर ऑल आउट हो जाती है। इस मैच में Rajasthan royals को टीम को 112 रन से हार का सामना करना पड़ जाता है। दोस्तों, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के जीतने के बाद पॉइंट्स टेबल में बड़ा भगदड़ मच गया है। इस जीत के साथ रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को बहुत बड़ा फायदा हुआ है। वहीं Rajasthan royals को बहुत बड़ा तगड़ा झटका लगा, जबकि पंजाब किंग्स, कोलकाता नाइट राइडर्स और लखनऊ सुपर जायंट्स टीम को बहुत बड़ा झटका लगा। तो दोस्तों, ऐसे में इस मैच के तो दोस्तों रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को जीतने के बाद कौन सी टीम को बड़ा फायदा हुआ, कौन सी टीम को तगड़ा झटका लगा और कौन सी टीम कितने पॉइंट के साथ किस नंबर पर है, ये सभी जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं। तो दोस्तों, इसमें वीडियो रहने वाला काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। और अगर दोस्तों इस चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पॉइंट्स टेबल के दसवें और आखिरी नंबर की बात करें तो दिल्ली कैपिटल्स टीम है। दिल्ली कैपिटल्स की टीम बारह मैचों में आठ पॉइंट के साथ नंबर दसवें पायदान पर है, जबकि सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ग्यारह मैचों में आठ पॉइंट के साथ नंबर नौवें पायदान पर है। वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम बारह मैचों में दस पॉइंट के साथ नंबर सातवें पायदान पर है। पंजाब किंग्स बारह मैचों में बारह पॉइंट के साथ नंबर सातवें पायदान पर है। वहीं Rajasthan royals की टीम तेरह मैचों में बारह पॉइंट के साथ नंबर छठे पायदान पर है, जबकि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम इस मैच को जीतकर बारह मैचों में बारह पॉइंट के साथ नंबर पाँचवें पायदान पर पहुंच गई। वहीं लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम बारह मैचों में तेरह पॉइंट के साथ नंबर चौथे पायदान पर खिसक गई है। वहीं मुंबई इंडियंस की टीम बारह मैचों में चौदह पॉइंट के साथ नंबर तीसरे पायदान पर है, जबकि चेन्नई सुपर किंग्स की टीम बारह मैचों में पंद्रह पॉइंट के साथ नंबर दूसरे पायदान पर है, जबकि गुजरात टाइटंस टीम बारह मैचों में सोलह पॉइंट के साथ नंबर पहले और पायदान पर है। दोस्तों दोस्तों इस समय सनराइजर्स हैदराबाद की टीम और दिल्ली कैपिटल्स और Rajasthan royals की टीम लगभग प्ले ऑफ की रेस से बाहर हो चुकी है। ऐसे में मुंबई इंडियंस, लखनऊ सुपर जायंट्स और आरसीबी को प्लेऑफ में जाने के लिए बाकी बचे मैचों को जीतना पड़ेगा। यहाँ से जो भी टीम हारेगी वो प्लेऑफ की दौड़ से बाहर हो जाएगी। दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, शुक्रिया।